जय हिंद सभी को। देखिए भाई, जिन भी बच्चे का आर्मी का मेडिकल है या जो बच्चे आर्मी की तैयारी करना चाहते हैं उन सबको बता दूं, आज का वीडियो स्पेशली आर्मी में जो आपका मेडिकल टेस्ट होता है उसके ऊपर है कि किस प्रकार से आपका मेडिकल टेस्ट होता है, कौन कौन से एंगल ठीक हो जाते हैं, कौन से ठीक नहीं होते। कई प्रकार के ऐसे पॉइंट होते हैं जिनको लेकर आपके मन में घबराहट रहती है, जो कि ठीक हो जाता है आसानी से, लेकिन कई ऐसे पॉइंट रहते हैं जो ठीक नहीं होते, या कुछ ऐसे हैं जो ठीक हो जाते हैं लेकिन आपको टेंशन नहीं रहता उनका, और बाद में मेडिकल में कुछ और ही पॉइंट मिलते हैं। अभी SSC GD का मेडिकल चल रहा है, इससे पहले हमारे बच्चे आर्मी का मेडिकल दे के आ रहे थे। जब बच्चा वापस हमको बताता है ना तो उसको वो पॉइंट मिलता है जो वो सोच नहीं रहा होता है, जो उसको लग रहा होता है वो पॉइंट नहीं मिलता। ऐसा आपके साथ भी हो सकता है, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक देखना आपके लिए जरूरी है और आप सब के लिए भी, ठीक है। जैसे अभी मैं आपको कुछ उदाहरण बता देता हूँ, जैसे हार्ट में हार्ट बीट का भी पॉइंट मिल जाता है, इसका कोई सोचता ही नहीं कि हार्ट बीट का क्या पॉइंट होता है। ECG का छोटा सा पॉइंट, यूरिन टेस्ट में पॉइंट मिल रहे हैं बच्चों को, खाज खुजली के पॉइंट मिल रहे हैं। इसीलिए अच्छे से देख लेना ये वीडियो, आपके काम का है अगर आप फौज की तैयारी करते हो, स्पेशली आर्मी की, तो ठीक है। तो चलिए भाई, क्या नाम है तेरा?
अजीत गुजर,
रणजीत गुर्जर। कहाँ का रहने वाला है?
अजमेर, राजस्थान।
अजमेर, राजस्थान। सबसे पहले हेड से शुरू करते हैं। सर के ऊपर किसी भी प्रकार की चोट का निशान इस प्रकार से चेक किया जाता है। आपके अगर चोट का निशान है तो चल जाएगा, लेकिन अगर सर में टांके आ रखे हैं या बहुत भारी गंभीर चोट है तो नहीं चलेगा। जैसे इसके सर में मिट्टी के अलावा और कुछ नहीं है भाई, ठीक है। उसके बाद में सेकंड नंबर आंखों का, इधर ध्यान दो। आंखों में स्पेशली 3 पॉइंट होते हैं, जिनमें से मेजर जो पॉइंट होता है होता है कलर विजन का। किसका होता है? कलर विजन का जो पॉइंट होता है वो टूटता नहीं है, यानी जिस भी बच्चे के कलर विजन का पॉइंट होता है उसको हरा रंग और लाल रंग, कौन सा रंग, इनमें अंतर पता नहीं चलता, यानी उसको दोनों एक जैसे ही लगते हैं। तो जिनके भी कलर विजन का पॉइंट है देख लेना, उनको इन दो रंगों में पता नहीं चलता। एक तो कलर विजन, दूसरा आइज मेडिकल पॉइंट आता है 6/6। क्या आता है? 6/6। अगर आप डॉक्टर से चेक नहीं कराना चाहते तो नॉर्मली आप कैसे चेक कर सकते हो, जैसे मैं बता देता हूँ। यहाँ खड़ा हो जाए भाई, आप अपने से किसी बंदे को, किसी भी जो आपका साथी है उसको अपने से 4 मीटर की दूरी पे खड़ा करके और इस प्रकार से अंक खोल सकते हैं। कितने हैं?
3 2 2
और एक अंक बंद करके भी, यानी नॉर्मली वहां डिस्टेंस होता है वो कितने का होता है? 3 मीटर का। तो जब आप उंगलियों से चेक कर रहे हो तब आप कितने मीटर की दूरी लेनी है? 4 मीटर की। और इससे भी आप चेक कर सकते हो, अगर वो बता दे
1 2 3
दूसरी आंख से,
1 3
ये 3 है, ये 3 है।
0
अब बोल, अल्फाबेट बोलना है, अरे अल्फाबेट बोलना है, ये क्या रे, अरे अल्फाबेट बोलना है।
1 A I
I,
L
बस I love you. अगर इसको देख लिया I love you, इसका मतलब सही है। पता नहीं तेरे को, पता नहीं I love you अब क्या नहीं है सही सारा, अब कर लेना। झूठ टेकेंगे, हाँ भर रहा है, कर मत देना किसी को। इसके बाद में आता है एक पेन पॉइंट, ये नहीं आपकी आंखों का ठहराव चेक किया जाता है। और आपको बता दूं ये बहुत मेजर पॉइंट है जिसको बच्चे हल्के में लेते हैं, जबकि इसके लिए आप ठीक करने का एक तरीका भी आता है। उसमें ये आता है कि एक धागा है जिसमें आप क्या करना, 3 बॉल्स डाल देना। अभी मेरे पास में अवेलेबल नहीं था, आपको दिखाता। फिर नोच पे रख के और तीनों बॉल की पोजीशन चेंज कर करके आप उससे अपनी आंखों का जो ठहराव है वो ला सकते हैं। जैसे इसका चेक कर लेते हैं, चल उंगली से कर लेते हैं, दिखाना भाई इसका। इस प्रकार से जैसे इसकी आईज घूम रही है, ऐसे अगर आपकी आंखें लगातार घूम रही है इसका मतलब सही है। कई बच्चों की आंखें नहीं घूमती। किसी को पता है भाई जिसकी आंखें नहीं घूमती है? कोई है ऐसा जिसका चेक करें? किसी को है डाउट? नहीं है, चलो अच्छी बात। आई 6/6, कलर विजन और पेन पॉइंट, ये 3 पॉइंट होता है। इसके बाद में आंखों में तिल का बहुत ज्यादा क्वेश्चन होते हैं। आंखें लाल कलर की होती है वो बहुत ज्यादा है, कईयों की ब्राउन कलर की आंखें वो भी पॉइंट। तो ये कोई पॉइंट नहीं है। अगर किसी आंख में तिल भी है और अगर आई 6/6 है तो उसको कोई मेडिकल पॉइंट नहीं मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है। अगर किसी के भी आईज में मान लो कोई तिल है या और भी कोई इस प्रकार का कलर है, लेकिन अगर आई 6/6 है तो मेडिकल पॉइंट नहीं मिलेगा। इसके बाद में आ जाते हैं भाई कान। कान में मुख्य तौर पे जैसे आपने देखा होगा कि पर्दे में छेद नहीं होना चाहिए, और जिसके छेद है उसका कान हमेशा बहता रहता है, साल भर बहता रहता है। मतलब कान में कुछ गंध आती रहती है ना, गंध अरे चलती रहती है ना ऐसी टाइप की, वो तेरे आती है भाई। जब भी मेडिकल कराने जाओ कानों को बिल्कुल साफ करा के जाओ, ठीक है, बिल्कुल चकाचक होने चाहिए आपके कान, ठीक है। उसके बाद में नाक, नाक में एक ही पॉइंट आता है, वो है डीएनएस का, जिसकी नाक की हड्डी टेढ़ी मेढ़ी है। कोई है ऐसा जिसकी नाक की हड्डी टेढ़ी है, जिसको लगता है? देख लो पड़ोसियों की एक बार हड्डी, ठीक है सबकी। हाँ, जिसकी नाक की हड्डी टेढ़ी होती है यहाँ से, उसका नाक या तो मोटा होगा या चपटा होगा। देखो इसके लक्षण, या तो उसका नाक बहुत ज्यादा मोटा होगा, या उसका नाक चपटा होगा, या हल्का सा टेढ़ा होगा, जैसे लास्ट में यूं, इस प्रकार से। और डीएनएस का जो पॉइंट है उसको आप ठीक करा सकते हो एक छोटी सी सर्जरी के द्वारा। उसमें क्या होता है, नाक की हड्डी का जो फेट है वो बढ़ जाता है, उसको ठीक किया जा सकता है। हमारा एक बच्चे था अभयराज करके, उसको एक बार भर्ती में मिला था, अगली बार हमने ठीक कराया और फिर वो फिट हो गया। तो हम जीते जागते उदाहरण बता रहे हैं आपको। उसके बाद में टिथ, मुंह खोल भाई, खोल पूरा, उंगली डाल 4, हाँ इस प्रकार से आपके मुंह के अंदर 4 उंगली जानी चाहिए। ओके, हटा ले, मुंह खोल अब। और आपके दांत कितने होने चाहिए? कम से कम 28 दांत कम से कम होना चाहिए। दांतों में स्पेशली 3-4 प्रकार की बीमारी होती है। एक होती है पायरिया नाम की, क्या होती है? पायरिया नाम की बीमारी होती है, यानी जिसके मसूड़ों से रक्त निकलता रहता है, वो मेडिकल पॉइंट है। दूसरा, कईयों के दांतों को कीड़े खा जाते हैं, वो मेडिकल पॉइंट है। अगर आपके दांत टूट गए हैं, गिर गए हैं, तो वो भी मेडिकल पॉइंट है। प्रॉपर दांत कम से कम कितने होने चाहिए? 28 होने चाहिए, क्योंकि 17 17.5 साल की उम्र में कई बच्चों के 28 दांत आते नहीं। देखे इसके कितने हैं, मुंह खोल पूरा भाई, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, इसके 28 ही है। कितने साल उम्र है?
17.5।
17.5, हाँ 17.5 साल की उम्र के आसपास इतना ही होते हैं क्या दांत। समझ गया बात को? अब इसके बाद में आती है आपकी स्किन। स्किन में जैसे दिखा लाड ले इधर, और भी जिसके स्किन पे किसी भी प्रकार की निशान है दिखाओ, देखो जल्दी से। देखो इस प्रकार की जो जैसे इसके पहले शुरू से नहीं है, कब हुई थी लाडली?
1 साल से कम।
1 साल से कम समय में। तो इसको आपको तुरंत दवाई लेनी है, क्योंकि इसकी वजह से आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही बॉडी में, लेकिन आपको डॉक्टर को दिखा के जल्दी से जल्दी इसकी दवाई लेनी है, नहीं तो ये हर एक भर्ती में आपको प्रॉब्लम करेगा। समझ गया ना? डॉक्टर दूर से देखते ही पहले पॉइंट लिखेगा स्किन का, समझ गया? स्किन के डॉक्टर को दिखाना है। और किसी के स्किन पे छप्पा, लहसुन किसी के नहीं है, ऐसा तो हो नहीं सकता, नहीं है। वाह, बहुत बढ़िया बात। तो स्किन आपकी बिल्कुल नीट एंड क्लीन, देखो जैसे इसकी है, इस प्रकार से होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपकी जो बॉडी की शेप है, सीधे खड़े हो जाओ सभी सावधान में, लेकिन थोड़ा सा पैर खोल के। और ये बॉडी की जो शेप है सभी की देख लेते हैं, सीधे खड़े हो जाओ कैसे, हाथ सामने, ये बिल्कुल प्रॉपर होना चाहिए। स्टांस टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। अगर टेढ़ा मेढ़ा है तो प्रॉब्लम हो जाएगी, यहाँ गड्ढा है तो प्रॉब्लम हो जाएगी। यहाँ गड्ढा भी नहीं होना चाहिए ज्यादा, एक साइड का चेस्ट कई बच्चों को फुला हुआ होता है, वो भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। सांस फूलो भाई, सीना फूलो और फूला, हाँ अभी 5 सेंटीमीटर फूला नहीं है बेटे, नहीं फूलता ना 5 सेंटीमीटर, फुलाने की प्रैक्टिस करनी है। जिनका 5 सेंटीमीटर सीना नहीं फूलता, एक बार तो भी फुलाओ देंगे। होल्डर को एक साथ छोड़ो, डाउन, वापस अप। हाँ, जिसका नहीं फूलता है उसको डेली इसकी अभ्यास करना है ताकि उसका सीना डेली फूल जाए। डाउन, ये जो निपल्स की पोजीशन है दोनों बराबर होनी चाहिए, ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए, ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ गांठ नहीं होनी चाहिए। अगर आपके निपल्स में गांठ है तो डॉक्टर को दिखा के पहले इलाज करा लेना, गांठ नहीं होनी चाहिए। गांठ होगी तो सीधा बाहर कर देंगे आपको, रीमेडिकल का भी मौका नहीं मिलेगा। हाथ का जो एंगल है, जब आपका हाथ इस प्रकार से मिलाया जाता है, देखो ऐसे, तब यहाँ पर कम से कम 2 इंची यानी 2 उंगली आराम से निकल सके इतना गैप होना चाहिए। अरे समझ में आ रही बात है? ट्रैक्टर को क्या देख रहे हो, इधर देखना है। जब आपके हाथ इस प्रकार से देखे जाए तो कई बच्चे जानबूझ के शोल्डर को आगे कर देते हैं, शोल्डर को आगे नहीं करना है, समझ गए बात को? जानबूझ के शोल्डर को आगे नहीं करना है, कोनियां टच नहीं होनी चाहिए। हाथ जब इस प्रकार से बेंड करे, घुमाए, बिल्कुल सीधे होने चाहिए। फिर आपसे राउंड करवाते हाथ घुमा, हाँ। दूसरा, ये बिल्कुल सीधा जाना चाहिए, यूं टेढ़ा नहीं घुमाना कभी भी, टेढ़ा घुमाते ही पॉइंट लिख देगा। इसके अलावा होता है हाथ में लचक का पॉइंट। कईयों का हाथ यहाँ से बहुत नीचे गिर जाता है, किसी का है ऐसा जिसका हाथ नीचे गिर जाता है ऐसे ज्यादा है, जिसको लग रहा है करके देख लो एक बार अपने हाथ, ज्यादा गिर रहा है किसी का, हाँ तेरा ही गिर रहा है, हाँ इधर है दिखा, ये हाथ बिल्कुल इतना ही होना चाहिए, दिखा देखे तेरा, हाँ ये देखो इसका हाथ देखो डाउन जा रहा है ना ज्यादा, अरे देख रहे हो, हाँ ये इतना डाउन नहीं जाना चाहिए, ये यहीं तक होना चाहिए। डाउन जाएगा और वहां चला गया ना ऐसे डाउन, फिर वो लिख देंगे पॉइंट, हैंड बैंड का पॉइंट हो जाएगा फिर, ठीक है। उसके बाद में भाई पैर आपके सबसे मोटी समस्या रहती है वो रहती है फ्लैट फुट और नोकनी की पैर मिला। इस प्रकार से पैर मिलाने के बाद में यहाँ पर गैप होना चाहिए, भले एक उंगली जितना ही गैप क्यों ना हो, ठीक है, भले एक उंगली जितना ही गैप क्यों ना हो, इतना सा गैप चाहिए। पैर दिखा पीछे मुड़ के, अप कर पैर को, ऐसे उठा पैर को, यहाँ ये गैप नजर आना चाहिए फ्लैट फुट जैसे इसके नहीं। दूसरा एक इसके बाद में मेन पॉइंट वेरिकोज वेन, किसी के है भाई? अरे किसी के है यहाँ की नसें फूली हुई? कोई है जिसकी नसें फूली हुई है और जिनका कलर भी ब्लू हो रखा हो? नसें फूली हुई हो सकती है लेकिन कलर ब्लू होके फिर फूली हुई, यानी जिसके रक्त जम रखा हो, वेरिकोज वेन का पॉइंट भी हर भर्ती में मिलता ही मिलता है बच्चों को। छोटा सा पॉइंट भी होता है ना, एक हल्की सी नस दिखाई देती है, उसमें भी दे देते हैं भाई ये पॉइंट, ठीक है। इसके बाद में फिर आ जाते हैं प्राइवेट पार्ट्स पर। आप सबको पता है फीमोसिस। अभी कल ही हमारा एक स्टूडेंट है जिसको फीमोसिस का एक पॉइंट मिला है, मैं नाम नहीं बता रहा, लेकिन कल रात को उसने मेरे को भेजा है फीमोसिस। अरे जानते हो क्या होता है फीमोसिस?
नहीं सर, ऐसे आप में से भी कई लोग नहीं जानते और इसी वजह से उसने भी बताया नहीं पहले कभी, इसीलिए वीडियो में बता रहा हूं। फीमोसिस होता है जो लिंग की चमड़ी ऊपर नहीं जाती, उसको क्या बोलते हैं? फीमोसिस। जो मुस्लिम बच्चे होते हैं उनमें बचपन में वो कट लगा देते हैं, जिसकी वजह से उनके वो तो चमड़ी ऊपर जाती है, लेकिन जो हिंदू बच्चे होते हैं या बाकी अदर धर्म में ऐसा कुछ नहीं होता ना, तो उसकी क्या होती है, लिंग की चमड़ी पीछे नहीं जाती है, समझ गए। और भर्ती के दौरान पूरी चमड़ी पीछे जानी चाहिए और चेक करते हैं वहां पर, और चेक करते हैं ना होल, आगे का होल चेक करते हैं, ध्यान रखना। कईयों के दो होल भी होते हैं तो वो होल भी एक होना चाहिए। कोई ऐसा है जिसके दो होल है? एक ही है, हाँ। और चमड़ी भी पूरी पीछे जानी चाहिए। अब कल ही पॉइंट मिला है किसी को SSC GD के मेडिकल में, और मेरे पास में अभी पड़ा, मैं आपको दिखा दूंगा, इस वीडियो में भी लगा दूंगा। फीमोसिस लिखा हुआ, जबकि एक छोटा सा ऑपरेशन होता है इसका, सर्जरी कुछ नहीं, वो कट लगना है स्किन के ऊपर। जिनके बचपन में नहीं लगता वो डॉक्टर लगाते हैं, 2-2.5 हजार रुपया खर्चा है और उसमें कट लगता है और वो सही हो जाता है, समझ गए बात को। लेकिन इसके चक्कर में मेडिकल से बाहर हो जाते हैं कई, तो ऐसी गलती मत कर लेना। किसी के कोई ऐसा पॉइंट है तो खुलकर बता देना, मैं किसी को नहीं बताऊंगा। अभी उसका भी नहीं बता रहा ना नाम, तुम्हारा भी नहीं बताऊंगा। एक तो ये एक ही होल होना चाहिए। दूसरी, आपकी जो साइज है वो बराबर होनी चाहिए, तो समझ रहे हो, साइज दोनों गोलियों की बराबर होनी चाहिए, छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए। कोई ऐसा है जिसकी गोलियों की साइज बराबर नहीं है? हैं? अरे नाम मत बोले, बोल रहा है इसकी। कोई ऐसा है? है तो बता देना पहले। हाइड्रोसील की प्रॉब्लम है, जैसे वर्षण में पानी भर जाना, गोली की साइज बहुत ज्यादा बड़ी हो जाना, या बहुत ज्यादा वो हो जाना, छोटी हो जाना, ठीक है, या ऊपर नीचे बहुत ज्यादा हो जाना, ये भी एक मेडिकल पॉइंट अगर किसी के इस प्रकार से है। और पीछे का जो पॉइंट है वो मिलता है पाइल्स और बवासीर का, समझ गए बात को? किसका? पाइल्स और बवासीर। पाइल्स तो उसके जिसके जो अंदर की जो चमड़ी होती है ना, उसमें जैसे ब्लड आना या उसमें एक व्हाइट कलर का सा घेरा बन जाना, क्या कराते फौज में, ऐसे झुक जानी चाहिए। और फिर क्या कराते, खांस क्यों खसवाते हैं? ताकि पीछे का होल वो आराम से चेक कर सके। खांस जोर से और जोर से, हाँ, इस प्रकार से, ताकि पीछे का होल वो आराम से चेक कर सके, उसमें इस प्रकार की समस्या नहीं है। और बवासीर यानी मस्सा, किसी के चमड़ी एक्स्ट्रा होती है या अंदर की तरफ कट लगे होते हैं, ऐसी किसी की समस्या तो नहीं है? है तो इनका इलाज है। जैसे अभी अपना एक बच्चा था, उसके ऐसी समस्या थी, उसके इतनी चमड़ी एक्स्ट्रा थी, कितनी? इतनी, और उसको ठीक कराया और अभी वो मेडिकल फिट होके आया है। अरे कुलदीप लेके जाता था ना, हाँ, लेके जाता था डॉक्टर से, देसी डॉक्टर से उसका इलाज कराया था और अभी मेडिकल फिट भी वो हो गया है। समझ गए बात को? ये होता है भाई आर्मी में मेडिकल पॉइंट। बाकी आपका एक्सरे होता है, जैसे SSC GD में रीढ़ की हड्डी आपकी सही होनी चाहिए, हड्डियां सारी सही होनी चाहिए। बाकी मोटा मोटा आपको मेडिकल का सारा कुछ समझा दिया है, ठीक है। बोल भारत माता की जय।